लेते हैं भोपाल का, जहां बीजेपी सांसद जीएस डामोर मीडिया के सामने आए और कहा कि मुझे षड्यंत्र के तहत फंसाया गया है। हम कोर्ट में अपनी बात रखेंगे, जहां का आरोप वहां हम कभी पदस्थ ही नहीं रहे। डामोर पर करोड़ों के घोटाले का आरोप लगा है और बता दें कुछ देर पहले डामोर खुद बीजेपी दफ्तर भी पहुंचे थे। बताया जा रहा है कि प्रदेश अध्यक्ष ने समय नहीं दिया था मिलने का, जिसके चलते डामोर खुद बीजेपी दफ्तर पहुंचे, वहां मीडिया के सवालों से भागते हुए नजर आए, लेकिन अब मीडिया के सामने आकर डामोर ने ये बात कही है। डामोर का कहना है कि मुझे षड्यंत्र में फंसाया गया है और मैं अपनी बात कोर्ट में रखूंगा।
जीएस डामोर साहब आए थे और एक बड़ा आरोप उन पर लगा है, लेकिन मेरे साथ है इस वक्त जीएस डामोर साहब। सर, क्या कहेंगे, एक बड़ा आरोप आप पर लग रहा है और तमाम तरह की बातें कही जा रही हैं।
सभी को नमस्कार। आ, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो आरोप लगे हैं उसमें यह है कि मेरी पदस्थापना के दौरान वहाँ पे गड़बड़ी हुई है। तो मैं आपके माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि मैं कभी भी झाबुआ अलीराजपुर में रहा ही नहीं हूँ। जहाँ जिस घोटाले की बात कर रहे हैं मैं कभी रहा ही नहीं हूँ, और जब मैं रहा ही नहीं हूँ तो घोटाला कैसे हो सकता है। एक दूसरा विषय यह है कि ये मामला न्यायालय में है, न्यायालय ने हमको नोटिस दिया, हम जवाब देंगे। तो अभी तो भ्रष्टाचार घोटाला जैसी बात ही नहीं है, और मैं तो रहा ही नहीं हूँ वहाँ पे कभी। जो एक्चुअली जिस कोर्ट का जुरिडिक्शन होता है वो जिला होता है कि उस ज़िले में आप रहे हो तो आप कोई कार्रवाई करेंगे।
हम्म।
मैं तो रहा ही नहीं हूँ कभी वहाँ पे।
तो आप, आप क्यों भाग रहे थे फिर? आपको जवाब दे देना चाहिए।
एक्चुअली मुझे क्या था, कहीं एक किसी एक आदमी मेरे को एक घंटे से फ़ोन कर रहा था और छः नंबर पे मेरे को उससे मिलना था, इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मेरे को यार मिलके, और मैं वापस आया उससे मिलके।
हाँ।
मैंने और इसलिए आया कि मैं अपनी बात रखूँ और मैं माफ़ी चाहता हूँ।
हम्म, हम्म। जी जी। तो इसमें कुछ है क्या, है क्या मसला? आपने देखा जो आपके पास लेटर भी मिला होगा?
मैंने मैं नहीं, अभी अभी तो मुझे लेटर नहीं मिला है, पर मैंने जो समाचार पत्रों के माध्यम से जो पढ़ा है उसमें यह है कि एक कलेक्टर का नाम लिखा कि ये कलेक्टर वहाँ पदस्थ है, आप भी यहाँ पदस्थ है। तो मैं तो कभी पदस्थ रहा नहीं, तो और कलेक्टर इतना जूनियर है कि मैं जब मैं रिटायर हो रहा था तब वो कलेक्टर थे वहाँ पे, तो हमारी दोनों की पदस्थापना साथ में नहीं रही। ये विषय है, मेरे हिसाब से कोई मसला नहीं है।
तो आपका कोई मसला नहीं है? जीएस डामोर साहब यहाँ पहुँचे हैं, भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं रतलाम झाबुआ से, और उनका ये कहना है कि मेरे ऊपर कोई आरोप नहीं है, लेकिन मुझे किसी काम से जाना था तो वापस लौटे। हकीकत यही है कि जब उनसे पूछा गया तो यहाँ से भागते नजर आए थे। मुद्दा एक घोटाले का है, बड़ा मामला है और ये जुड़ा है रतलाम झाबुआ से, अलीराजपुर का ये घोटाला कहा जा रहा है, लेकिन वो कह रहे हैं कि मैं वहाँ कभी पदस्थ रहा नहीं। अब सच्चाई क्या है, लेकिन कोर्ट ने उनको, उन्होंने भी ये माना है कि पत्र जारी किया है, मैं इसका जवाब कोर्ट में दूंगा और जो सच होगा सामने आ जाएगा। लेकिन क्यों भागे इसका जवाब नहीं है उनके पास। आशीष खरे के साथ मनोज सैनी, Bansal News, भोपाल।